स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम बना रहे bache huye chawal का बहुत ही tasty, बहुत ही मज़ेदार सा नाश्ता। ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है ऊपर से और अंदर से है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और खाने में बहुत ज़्यादा tasty. तो चलिए इसे बनाते हैं। इसके लिए ले लिया है मैंने ये एक कटोरी बचा हुआ चावल। एक छोटी कटोरी चावल मेरे पास बच गया हुआ था तो उसे ही ले लेते हैं हम। और इसे हाथ से बिल्कुल मसल करके बिल्कुल हमें मैश कर लेना है। और उसके बाद हम डाल देंगे इसमें ये कटा हुआ प्याज और हरी मिर्च। दो छोटे प्याज को मैंने बारीक से काट करके ले लिया है और तीन से चार हरी मिर्च है। आप मिर्च इसमें अपनी पसंद के अनुसार कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। उसके बाद हम डाल देंगे इसमें कुछ मसाले, नमक स्वाद के अनुसार, थोड़ी सी हल्दी डालेंगे और डाल देंगे हम थोड़ी सी लाल मिर्च, क्योंकि हमने इसमें हरी मिर्च भी डाल रखी है पहले से। आप चाहे तो लाल मिर्च छोड़ सकते हैं अगर आपको ज़्यादा तीखा नहीं पसंद। उसके बाद हम दो से तीन आलूओं को कद्दूकस कर लेंगे। दो मीडियम साइज़ के आलू को मैं कद्दूकस करके ले लेती हूँ। और इसमें डालते कुछ और मसाला, एक चटपटा सा sabji masala या मैगी मसाला, आप कुछ भी इसमें डाल सकते हैं, थोड़ा चटपटा सा मसाला। और उसके बाद हम डाल देते हैं इसमें एक से दो चम्मच besan, ताकि सभी चीज़ों को अच्छे से बाइंड कर दे ये besan. उसके बाद डाल देते हैं हमने जो ये आलू को बिल्कुल घिस करके ले लिया था। घिस करके लेने से आलू बिल्कुल अच्छे से मैश हो जाते हैं, जो कि इसमें अच्छे से मिल जाएंगे आसानी से। तो डाल देंगे हम ये आलू भी और सभी चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से मैश करते हुए हम मिक्स कर लेंगे, दबा दबा करके मैश करते हुए। इसमें है एक छोटी कटोरी बचा हुआ चावल, हरी मिर्च, प्याज, नमक, हल्दी, लाल मिर्च, दो उबले हुए आलू और दो चम्मच besan. सभी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। बिल्कुल अच्छा सा मिक्सचर हमें बना लेना है इसका। अब हम इसे रख देते हैं पाँच मिनट के लिए और करते कुछ और तैयारी। तो ले लेंगे हम एक से दो चम्मच आटा या मैदा, जो भी आपके पास अवेलेबल हो उस समय। मैदा भी ले सकते हैं या आटा भी ले सकते हैं। तो एक से दो चम्मच आटा और उसे हम पानी डाल करके घोल करके एक पतला सा बैटर बना लेंगे। गाढ़ा नहीं रखना है, पतला बैटर बना लेना है हमें इसका। और उसके बाद हम लेंगे एक प्लेट में थोड़ी सी सूजी, उसमें डाल देंगे थोड़ी नमक, हल्दी और लाल मिर्च, थोड़ा थोड़ा सा ही स्वाद के अनुसार। और सूजी में इन नमक, हल्दी, मिर्ची को अच्छे से हम मिक्स करके रख देंगे। वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा, तभी आपको रेसिपी सही से समझ आएगी और आप इसे आसानी से बना पाएंगे अच्छे से। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखा कीजिए।
अब हम हाथ में ऑयल लगा लेते हैं और उसके बाद हम इस मिक्सचर को लेंगे हाथ में। मैं इसे इस तरीके से थोड़े लंबे शेप में बना रही हूँ। आप अपनी पसंद के अनुसार इसे गोल या लंबा या चौकोर जैसे चाहे उस शेप का बना सकते हैं। शेप तो बस अब पसंद के लिए है, टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा इससे। तो आप अपनी पसंद के अनुसार कोई भी शेप दे सकते हैं इसके। और अगर आपको रेसिपी अच्छी लग रही हो तो कर दीजिएगा प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और चैनल को कीजिए सब्सक्राइब ताकि हर नए नए हर रोज़ आप एक नई रेसिपी देख सके। तो मैंने बना लिया है बिल्कुल इस तरीके से, थोड़ा सा लंबा शेप का। और इसी तरीके से हम बना लेंगे अपने सारे मिक्सचर को। चारों तरफ से हम इसे दबाते हुए अच्छे से, पर इसे मिक्सचर को हाथ में लेने से पहले हाथ में थोड़ा सा ऑयल ज़रूर ले लीजिए, क्योंकि इसमें besan और आलू है तो थोड़ा सा ये स्टिकी हो जाता है मिक्सचर। ऑयल लगा लेने से ये बिल्कुल हाथों में चिपकेगा नहीं और सही से बन जाएगा। बिल्कुल इस तरीके से मैंने ये सारे मिक्सचर का शेप बना करके रख लिया है। अब चलिए इसको और हम बनाते हैं आगे। तो इसे हम एक एक करके इस घोल में डुबोते जाएंगे। और घोल हमारा बिल्कुल पतला है, गाढ़ा घोल नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी, इसमें चिपकना नहीं है। बस ये थोड़ा सा गीला हो जाए ऊपर से, जिससे कि जब हम इसे सूजी में डालेंगे तो सूजी इसके ऊपर अच्छे से लिपट जाए बिल्कुल। तो एक एक करके डुबोते हुए हम इसे सूजी में डालेंगे और दूसरे हाथ से, सूखे हाथ से फिर हम इसे सूजी में रोल करेंगे अच्छे से। गीले हाथ से नहीं करना है। तो चम्मच से डुबो करके निकाल रही हूँ मैं इसे और फिर दूसरे हाथ से सूखे हुए उसे सूजी में अच्छे से रोल कर लेंगे हम बिल्कुल। सूजी बिल्कुल अच्छे से चारों तरफ से लग जानी चाहिए इसमें। तो इसे हम लपेट लेते हैं अच्छे से सूजी में। चारों तरफ से हम इसे लपेट लपेट करके हम अपने सारे मिक्सचर को बिल्कुल इस तरह से पहले रेडी करके रख लेंगे। उसके बाद ही हम इसे फ्राई करने के लिए डालेंगे। तो चारों तरफ से मैं लपेट लेती हूँ सूजी को अच्छे से इस मिक्सचर में। और इस तरह से हल्का दबाते हुए और एक्स्ट्रा सूजी को हम झाड़ देंगे। जो इसमें लगा हुआ रहे बिल्कुल बस हमें उतना ही रखना है। एक्स्ट्रा रहेगा तो वो ऑयल में आ जाएगा और ऑयल को ख़राब करेगा। तो बिल्कुल हम इसे अच्छे से लगा करके थोड़ा थोड़ा सा एक्स्ट्रा झाड़ करके हटा देंगे। और बिल्कुल इस तरीके से हम बना करके रख लेते हैं अपना सारा नाश्ता। प्लेट में एक बार सारा बना करके रख लेंगे तो हमें आगे और बनाने में आसानी होगी फ्राई करने में। तो पैन में मैंने डाला है, थोड़ा कम ही ऑयल डाला है और मैं इसे सेलो फ्राई कर रही हूँ। आप चाहे तो इसे ज़्यादा ऑयल में डीप फ्राई करके भी ले सकते हैं।
तो मैंने कम ऑयल डाला है और इसे हल्का हल्का तल रही हूँ। उलटते पलटते हुए इसे चारों तरफ से हम घुमा करके सेक लेंगे, अच्छे से तल लेंगे। अगर आपको डीप फ्राई पसंद है तो आप इसे ज़्यादा ऑयल डाल करके डीप फ्राई कर लीजिए, तो उससे और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा ये। पर आँच को रखिएगा मीडियम, क्योंकि इसमें सूजी लगी हुई है ऊपर से, तो अगर हम तेज़ आँच पे फ्राई करेंगे तो अचानक से सूजी जल सकती है। तो आँच को रखिए मीडियम और इसे अच्छे से घुमाते हुए चारों तरफ से हम फ्राई कर लेंगे बिल्कुल। ये इतनी गज़ब की, इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है ये रेसिपी, अगर आप किसी को बताएं ना तो पता ही नहीं चलेगा कि ये आपने बचे हुए चावलों से बनाया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। आप ज़रूर इस रेसिपी को एक बार ट्राई करके देखिए। खाने वाले को अगर ना बताओ तो कोई गेस नहीं कर पाता कि ये आपने बचे हुए चावलों से ये नाश्ता बनाया है। ये इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है। और कभी भी घर में अगर थोड़े से चावल बच जाते हैं तो बस हम उसे फ्राई करके खा लेते हैं। पर अगर आप इस तरीके से बना करके देखेंगे तो बाहर के समोसे कचौड़ी सब खाना भूल जाएंगे बिल्कुल। ये इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है और झटपट से कोई ज़्यादा झंझट नहीं है, बस आपका वो चावल बचा हुआ होना चाहिए, एक दो बॉयल्ड आलू और नमक मिर्च मसाले तो सभी होते ही हैं घर में हमेशा आसानी से। सभी चीज़ों को कीजिए मिक्स और झटपट से बना लीजिए नाश्ता, जो कि है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। और इसे कभी भी बना सकते हैं आसानी से। आपको ये इतनी ज़्यादा पसंद आएगी कि चावल ना भी बचा हो तो आप बचाने लगेंगे चावल इस नाश्ते को बनाने के लिए। तो रेडी है बिल्कुल हमारा ये नाश्ता। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो कर दीजिए एक लाइक और चैनल को कीजिए सब्सक्राइब। वीडियो को पूरा देखने के लिए।